Hi guys, welcome to your 23rd Java tutorial in Hindi. और जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में प्रॉमिस किया था, इसमें मैं आपको कंस्ट्रक्टर्स का जो है आगे जो है एक्सप्लेनेशन देता रहूँगा। ठीक है, तो कंटिन्यू करते हैं। हमने पिछले वीडियो में हमने एक प्रोग्राम बनाया था जो कंस्ट्रक्टर्स का यूज़ करता है। इसमें हमने एक क्लास बनाया बॉक्स, उसके साथ ही हमने एक कंस्ट्रक्टर बनाया और मैंने ये एक्सप्लेन किया था कि कंस्ट्रक्टर्स वो उसका नाम जो है एग्जैक्टली क्लास का नाम के इक्विवेलेंट होता है और आगे इसका दो ब्रैकेट होगा क्योंकि वो एक मेथड है। ठीक है, और आगे इसका डिफ़ॉल्ट वैल्यू जो है हमेशा डिफ़ॉल्ट एक्सेस स्पेसिफायर जो है हमेशा इसका पब्लिक होता है। और एक्सेस स्पेसिफायर क्या होता है, वो एक पब्लिक वो एक वेरिएबल का या फिर कोई सा भी एक क्लास का मेंबर या जो कुछ भी होता है उसका जो है लाइफ साइकिल डिसाइड करता है। ठीक है, और मतलब कितना कितना प्रिविलेजेस है और कौन कौन इसको एक्सेस करता है वो सब जो है वो एक्सेस स्पेसिफायर से डिफाइन होता है। एक्सेस स्पेसिफायर को हम लोग और भी आगे देखेंगे। ठीक है, चलो हम वापस आ जाते हैं कंस्ट्रक्टर्स के बारे में। और हमने पिछले वीडियो में हमने ये चला के देखा तो हमें पता चला कि इसका वॉल्यूम का वैल्यू जो है 30 आ गया। 30 कैसे आ गया? सिंपल कैलकुलेशन, 5 3 15, 15 2 30। ठीक है, कैसे आ गया वो? जैसे बॉक्स का जो है हमने क्लास को कॉल किया था उसका हमने एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किया और उसी के साथ हमने इसको कॉल किया और इसका जो है इसको जो है ऑब्जेक्ट को जो है आगे हमने यूज़ किया। पर जैसे हमने वो ऑब्जेक्ट को बनाया था, याद है आपको, हमने बॉक्स मैंने बताया था कि क्योंकि इसका नाम जो है क्लास के इक्वल होता है, मतलब एक ही नाम यूज़ करते हैं, तो ये मेथड भी अपने आप इन्वोक होता है। इन्वोक होना मतलब चलना। तो जैसे ये इन्वोक हो जाता है, इसके अंदर जो कुछ भी होता है, जैसे विड्थ का वैल्यू देखिए, ये इस क्लास का ये, तो ये विड्थ का वैल्यू जो है इसमें मैंने 2 डाल दिया, 3 डाल दिया और 5 डाल दिया। तो इसका मतलब ये होता है कि विड्थ का ये जो विड्थ जो डबल एलिमेंट है, जो डबल वेरिएबल है, उसको भी हमने इनिशियलाइज किया इन्वोकिंग कंस्ट्रक्टर के इन्वोकिंग के साथ, मतलब हमने इसके विड्थ और हाइट और लेंथ का जो है वैल्यू डाल दिया। तो दोबारा आपको समझाता हूँ। जैसे ही ये हमारा बॉक्स का जो क्लास को कॉल किया, क्योंकि ये उसके अंदर एक मेथड है जो जिसका नाम एग्जैक्टली उस क्लास का नाम के इक्विवेलेंट है, तो मतलब उसका कंस्ट्रक्टर है, तो उसके अंदर जो कुछ भी जो हमने कमांड्स दिया है वो भी अपने आप में चलना शुरू हो जाता है। ठीक है, तो इसके साथ इनिशियलाइज भी हो गया 3 वेरिएबल्स और इसके अंदर चला गया वैल्यूज 2, 3 एंड 5। ठीक है, आगे क्या हुआ, डबल कर का डबल का एक वो वेरिएबल लिया जिसका हमने वैल्यू, जिसका हमने नाम रखा है वॉल, बेसिकली वॉल्यूम को रिप्रेजेंट करने के लिए। और ob.volume, देखिए ob.volume क्या है, ob इस बॉक्स क्लास का ऑब्जेक्ट है और हमने इससे एक मेथड एक्सेस किया जिसका नाम है वॉल्यूम। ठीक है, वॉल्यूम कोई पैरामीटर्स नहीं लेता, इसलिए इसका आगे वाला दो जो open and close round parenthesis है वो एम्प्टी है। और इसमें ये क्या करता है, ये खाली रिटर्न करता है width into height into length, क्योंकि कंस्ट्रक्टर के हेल्प से हमने इसको इनिशियलाइज किया तीन वैल्यू को, तो इसके अंदर वैल्यूज है और इसको हम आगे मल्टीप्लाई कर रहे हैं ये वॉल्यूम वाला मेथड के हेल्प से। और ये रिटर्न करता है एक डबल वैल्यू, क्योंकि तीन डबल टाइप वेरिएबल्स का जो है मल्टीप्लिकेशन हो रहा है, तो ऑब्वियसली एक इसका वैल्यू भी रिटर्न होगा डबल डेटा टाइप के। और इसका आगे जो है ये हम और मतलब ये वॉल जो है, वॉल नाम का वेरिएबल है वो इनिशियलाइज हो जाता है इन तीनों को मल्टीप्लाई होने के बाद, और हम इसको जो है प्रिंट करते हैं। और जैसे ही प्रिंट होता जाता है वॉल के अंदर जो कुछ भी वैल्यू जो है स्टोर हो जाता है वो या इनिशियलाइज हो जाता है, वो जो है आगे प्रिंट होता है। और इसीलिए हमारे पास ये 30 आ गया, क्योंकि 5 × 3 × 2 जो या वॉल्यूम वाले मेथड के साथ हो रहा है वो जो है हो गया। ठीक है, मुझे लगता है कि आपको कंस्ट्रक्टर्स समझ में आ गया। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, मैं समझ सकता हूँ, क्योंकि आपके तरह मैं भी एक Student था कभी और मैंने भी इसको जो है काफ़ी एफर्ट डाल के सीख लिया। मुझे लगता है कि मेरा एक्सप्लेनेशन से आप संतुष्ट है या फिर हैप्पी है। एनीवेज, अगर आपको कोई डाउट्स आ रहा है तो ज़रूर ज़रूर प्लीज़ पूछ लीजिएगा, नीचे कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं मुझे। अगर आपको मेरा वीडियो ट्यूटोरियल्स पसंद आ गया तो आप मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं, और लाइक बटन भी है नीचे थम्स अप का सिंबल के साथ, उसको भी आप क्लिक कर सकते हैं। अगर आपको बिल्कुल पसंद नहीं आया तो आप <laughs> डिसलाइक भी कर सकते हैं, पर मैं आशा करता हूँ कि आपको कुछ भी डिसलाइक नहीं हुआ। Okay guys, see you in the next video tutorial. वो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा क्योंकि हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे। Okay guys, till then, goodbye.